हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का यूट्यूब के सुपर इंडिया चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सपने में कछुआ देखने का क्या फल प्राप्त होगा, क्या अर्थ होगा, क्या मतलब होगा, आने वाले दिनों में आपका जीवन कैसा व्यतीत होगा, ये हमें क्या संकेत देने की ओर इशारा कर रहा है। अगर आप सपने में कछुए से संबंधित शुभ फल के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप सही जगह पर हैं। आपको समस्त प्रकार के स्वप्न कछुए के जो आपने देखे हैं उनका फल इस वीडियो में बतलाया जाएगा, तो आप बने रहे इस वीडियो में। और यदि आप सपने में सात बजे से दस बजे के बीच में सपना देख लेते हैं तो इसका अर्थ होता है कि आप एक वर्ष से चार वर्षों के बीच में आपको इसका फल अवश्य प्राप्त हो जाएगा। और यदि आप सपने में रात्रि दस बजे से रात्रि एक बजे के बीच में सपने देख लेते हैं तो इसका अर्थ होता है कि आप एक वर्ष से छः माह में इसका फल आपको प्राप्त हो जाएगा। और यदि आपको एक बजे से सुबह चार बजे तक के बीच में सपना देख लेते हैं तो इसका अर्थ होता है कि आपको छः माह से तीन माह के बीच में आपको अवश्य ही इसका स्वप्न फल प्राप्त हो जाएगा। अगर आप सुबह चार बजे से सुबह सात बजे के बीच में सपना देख लेते हैं तो इसका फल आपको उसी दिन प्राप्त हो जाता है। जैसे कि आप सात बजे के आसपास सपना देखते हैं, स्वप्न देखने के बाद यदि आप दोबारा निद्रा नहीं लेते हैं या कोई दोबारा सपना नहीं देखते हैं तो इसका फल आपको तत्काल प्राप्त हो जाता है। सुबह देखे गए स्वप्न का फल उसी दिन प्राप्त हो जाता है। तो सपने में अगर आप कछुआ किस अवस्था में देख रहे हैं ये निर्भर करता है, कछुआ छोटा है या बड़ा है, कछुआ किस रंग का है, बूढ़ा कछुआ है या स्वस्थ कछुआ है, या कछुआ कुछ मछली खा रहा है या जल के अंदर है या बाहर है या आपके घर में टहल रहा है या आप कछुआ पकड़ रहे हैं, तो भिन्न भिन्न अवस्थाओं में देखे गए कछुए का अलग अलग अर्थ निकाला जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत सारे लोग धन प्राप्ति के लिए उंगली में अंगूठी के रूप में इसे धारण करते हैं, जिससे हमारे पास धन का आवागमन बना रहे। बहुत सारे लोग इसे दुकान में या पूजा स्थान पर स्थापित करते हैं और इसकी पूजा करते हैं और इसको सुबह देखना शुभ मानते हैं ताकि उनका दिन अच्छा बीते और लक्ष्मी माता की कृपा प्राप्त हो। ऐसा माना जाता है माता लक्ष्मी का जन्म समुद्र और जल से हुआ था। इसी प्रकार कछुए का भी जल से संबंध होता है, इसलिए इसको लक्ष्मी की भांति धन से संबंधित माना जाता है। वास्तुशास्त्र में भी कछुए को शुभ और अच्छा समझा जाता है, इसलिए कछुए को अधिक लोग एक अपने जीवन में अच्छे दिनों के बने रहने का संकेत मानते हैं और इसे अपने घर के दरवाज़ों पर चिन्ह के रूप में अंकित करते हैं, या कुछ लोग इसे अपने घरों में चांदी के कछुए या ताम्र के कछुए, छोटे-छोटे कछुओं के रूप में स्थापित करके अपने घर की शोभा बढ़ाते हैं।
तो आज हम इस वीडियो में आपको कछुए से देखे गए सपने की पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं स्वप्न के बारे में। अगर आप सपनों में ये देख रहे हैं कि कछुआ, छोटा सा कछुआ है, काले रंग का कछुआ है और कछुआ आपकी तरफ भागता हुआ आ रहा है या आप उसे डर कर भाग रहे हैं, तो सपने में कछुए से डर कर भागना आपके लिए शुभ नहीं होता है। इसका अर्थ होता है कि आप जैसे ही आपको कोई अच्छा समाचार या अच्छे फल की प्राप्ति होने वाली होगी तब आप घबरा जाएंगे, डर जाएंगे और आप उस कार्य को अधूरा छोड़ देंगे या मिलने वाले कार्य, मिलने वाले फल की जगह पर आप, आपका मन बदल जाएगा, आप गलत सोचेंगे, गलत विचार ढंग ढंग से आकलन करेंगे जिससे वो फल आपको प्राप्त नहीं होगा, आप उससे वंचित रह जाएंगे। तो सपने में कछुए से डर कर भाग जाना आपके लिए अच्छा नहीं माना जाता है। और सपने में यदि आप यह देख रहे हैं कि कछुए पकड़ रहे हैं तो बेहद शुभ सपना होता है। इसका अर्थ होता है आप जल्द ही धनवान बनने वाले हैं, क्योंकि कछुओं का पकड़ना आपके लिए बहुत शुभ होता है, क्योंकि कछुआ जल्दी प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि कछुए हमेशा जल के अंदर रहते हैं और पकड़ने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। कभी-कभी मछुआरे मछली पकड़ने के लिए जाल फेंकते हैं और कछुए पर फंस जाते हैं, क्योंकि कछुआ भी मूल्यवान होता है, इसकी भी मार्केट में अधिक कीमत पर बिकते हैं। और कछुओं का लोग अपने घरों में पानी में रखकर पालने का भी शौक़ रखते हैं। बहुत सारे लोग कछुए घर में पानी में भी पालते हैं। और यदि आप सपने में कछुए को पकड़ते हुए देख रहे हैं तो समझ जाइए कि आपका भाग्य जाग चुका है, जल्द ही आपको धन प्राप्ति के जो भी रास्ते हैं वो खुल जाएंगे। जो काफ़ी समय से आप दुखी परेशान रह रहे हैं, जो समस्याएं बनी हुई हैं वो समाप्त हो जाएंगी, क्योंकि कछुआ आपके भाग्य उदय करने का संकेत करता है। और अगर आप सपने में यह देख रहे हैं कि कछुआ कटा पिटा है या छत बिछत पड़ा हुआ है, उसके अंग भंग हो चुके हैं, कछुआ मरणासन्न है या मृत प्राय है, तो इस प्रकार का कछुआ देखना आपके लिए शुभ नहीं माना जाता है। इसका अर्थ होता है कि आप कहीं न कहीं कुछ गलतियां कर बैठेंगे जो आपके लिए नुकसानदायी होगा। ये आप आपको संकेत करता है कि आप अपने ही गलतियों से नुकसान उठा सकते हैं। और अगर आप सपने में छोटे-छोटे बहुत सारे कछुए देख रहे हैं, जैसे कि कछुए के बच्चे हों या बच्चों को आप जल क्रीड़ा करते देख रहे हों, तो इस प्रकार के स्वप्न आपके भाग्य में आने वाले अच्छे दिनों का संकेत करता है कि आपकी जो मनोकामनाएं हैं और जो इच्छाएं हैं वो पूर्ण हो जाएंगी। और यदि आप सपने में यह देख रहे हैं कि कछुए ने आपको काट लिया है या आपके काटने की चेष्टा कर रहा है, सपने में कछुए का काटना आपके लिए अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि सपने में कछुआ का काटना आप किसी बीमारी से या किसी समस्या में फंस सकते हैं, तो कछुए का काटना शुभ नहीं होता है। और अगर आप सपने में यह देख रहे हैं कि कछुए को आप कहीं से लेकर दूसरे स्थान पर छोड़ने जा रहे हैं या उसकी सहायता कर रहे हैं, कोई मदद कर रहे हैं, तो सपने में कछुए की सहायता या मदद करना काफ़ी शुभ होता है। इसका अर्थ होता है कि आपके जो पुण्य हैं वो बढ़ जाएंगे, जिससे आपके जो कार्य हैं वो आसानी से सिद्ध हो जाएंगे। इसका अर्थ होता है आप दूसरे लोगों से या मित्रों से आपको सहायता मिलेगी या बड़े बुजुर्गों का सहयोग मिलेगा या आप किसी बड़े उच्च अधिकारी के संपर्क में रहेंगे, जिससे वो आपका आगे बढ़ाने में काफ़ी मदद करेगा। तो आपके लिए ये अच्छा और शुभ होता है। और यदि आप सपने में एक कछुए को दूसरे कछुए के साथ सहवास करते देख रहे हैं कि वो काम क्रिया कर रहा है या संभोग कर रहा है, तो इस प्रकार का सपना भी आपके लिए शुभ होता है, क्योंकि कछुए का प्रजनन क्रिया करना अच्छा माना जाता है, क्योंकि ये आपके भाग्य में भी चमत्कार से कम नहीं होता है कि यदि आपके घर में कोई पुत्र आदि नहीं है तो आप ऐसे समय में यदि आप पत्नी के साथ आप सहवास करते हैं तो आपके घर में संतान की उत्पत्ति होती है। और यदि आप सपने में यह देख रहे हैं कि कछुए बहुत सारे हैं और आप पर हमला कर चुके हैं और आप डर कर भाग रहे हैं, तो कछुओं का हमला आपके लिए शुभ नहीं होता है, क्योंकि आप यदि कछुओं से डर कर भाग जाएंगे तो इसका अर्थ होता है जहाँ से आपको जो लाभ प्राप्त होने वाला होता है वहाँ से आप विमुख हो जाएंगे और आप उस फल से वंचित रह जाएंगे। तो इस प्रकार का सपना भी आपको अच्छा नहीं माना जाता है। और यदि आप सपने में यह देख रहे हैं कि आपने बहुत सारे कछुए आपके घर में घुस चुके हैं, तो घर में घुसे हुए कछुए आपकी तरक्की और उन्नति और भाग्योदय का संकेत कराते हैं। तो हमने जो आपको जानकारी दी कैसी लगी आप कमेंट करके अवश्य बताएं। नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।